गुलाब की nursery में है, देखो पीछे का पूरा एरिया गुलाब का है। तो यहाँ से हम गुलाब लेने वाले हैं, इसका एड्रेस वाड्रेस सब दे दूंगा मैं। यहाँ से आके ख़रीदो गुलाब, ज़्यादा मत लो, कमी है लेकिन है गुलाब बहुत। देखो पीछे ये पूरा है, पूरा गुलाब वहाँ तक है, और उधर जो है रेडी हो रहा है अभी। चलो देखते हैं एक एक करके।
सो गाइस, सोलापुर रोड से nursery का एंट्री ये रहता है। ये देख सकते हो क्लासिक GARDEN शॉप, ये आपको बोर्ड लगा है, ये nursery है। ये भी GARDEN पॉट्स, मतलब जो पॉट्स होते हैं वो सप्लाई करते हैं। इनकी यहाँ सेलिंग, अ, होती है, जो इनका पॉट है वो वगैरह वगैरह सब आपको मिल जाएगा एंट्री पे। उसका हम उसी रास्ता पे अगर अंदर जाते हैं तो हम gulab की nursery में एंटर करेंगे। सारा कुछ मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, तो आप वीडियो को पूरा देखो। हम आउट भी देखेंगे और gulab बहुत ज़्यादा है, कॉन्टैक्ट डिटेल वगैरह सब कुछ मैं देने वाला हूँ। तो कम से कम वीडियो आपको कोशिश करना है कि पूरा देखें, क्योंकि गाइस अगर gulab का सबसे अच्छा कलेक्शन अगर आपको अगर लोकेशन में पता नहीं चलता है gulab किधर मिलेगा ज़्यादा, तो बल्क में अगर आपको चाहिए तो, या आपको gulab की वैरायटी चाहिए तो हमेशा यहाँ इस nursery में अवेलेबल होता है। तो nursery करके आता है, जो पिछले भी डाला था मैंने, Siddhesh nursery, Siddhesh rose nursery है। देख लो इसका कॉन्टैक्ट डिटेल अगर ले सकते हो तो ये सब कुछ नंबर भी दिख रहा है आपको, आप यहाँ से कांटेक्ट कर सकते हो, क्योंकि इनको आप पूछ सकते हो अगर आपको बल्क में चाहिए तो। वैसे आप, मैं लोकेशन भी बता दिया, आप विजिट करने आना चाहते हो घूमने के लिए या कुछ प्लांट चाहिए तो भी आ सकते हो आप। तो उसके लिए आप कॉल वगैरह ना करो तो ही बेटर है। बल्क के लिए आप कॉल कर सकते हो, क्योंकि ये सब ठीक उनको उतना टाइम नहीं होता। Nursery वाले बड़े कॉन्ट्रैक्टर होते हैं, मतलब इनको बड़े असर से काम करना होता है, पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो, वो बात करेंगे। तो ये हमारा nursery आता है, हमारा लेफ्ट साइड में पूरा nursery है, पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक जो दिख रहा है आपको पूरा ओपन प्लेस पर पूरा nursery ही है और पूरा gulab ही तैयार किया जाता है। ये पूरे एरिया में अभी इसमें कटिंग छटिंग करके रखा है और हम जाएंगे उस वाले कॉर्नर पे। इधर देखो कुछ प्लांट्स, अ, लगे पड़े हैं, यानी कि ये ख़राब हो चुका है। और हम थोड़ा माइक्रो देखेंगे, माइक्रो भी इसमें देखेंगे। अगर वीडियो को अभी तक देख रहे हो तभी आपको पता चलेगा हम उस एरिया में जा रहे हैं। उसके बाद हम कुछ माइक्रो प्लांट देखेंगे, जैसे बड ग्राफ्टिंग करके जो प्लांट्स तैयार किया जाता है, यानी कि यही ये लोग gulab लगाते भी है, एंट्री पे लगाते थे जहाँ मैं दिखाया था आपको। से ये देखो, ये बड ग्राफ्टिंग करके प्लांट्स को तैयार किया हुआ है। सब में देख सकते हो, सब में है ना बड ग्राफ्टिंग किया हुआ है। जो ग्राफ्टिंग का वो मेथड होता है, मतलब आप बोल सकते हो कि यहाँ पर खुद प्लांट्स की ए टू जेड किया जाता है। पहले ग्राफ्ट करके वो लगाते हैं प्लांट्स को, फिर से उसको बड़े पॉट में, बड़े बैग में लगा के सींचते हैं और तैयार करते हैं, फर्टिलाइज़ करते हैं, फिर फूल आता है, फिर उसको सेल करते हैं, फिर बड़ा हो जाता है, फिर कट करके फिर लगाते हैं, ऐसा करके प्रोसीजर अपनाया जाता है। ये पूरा हमारा है तो हम इसमें से कुछ गुलाब ऐसा ले लेते हैं। अलग अलग कलर के हैं हमारे पास, थोड़ा वीडियो लंबा है, कोशिश करो पूरा देखने का। अगर रोज़ लवर हो या नर्सरी टूर लवर हो तो definitely you will see, you will watch. Okay, ये देखो, तो चलो पहले हम कुछ प्लांट्स अपने लिए निकाल लेते हैं, आपको कलर भी दिखाता चलता हूँ कौन कौन सा कलर मिल जाएगा। तो पहले हमको दिख रहा है रेड, रेड आपको अक्सर मिल जाएगा, भले कुछ ना हो ना हो लेकिन मिल जाएगा। थोड़े आप देख सकते हो ये कुछ कुछ पत्ते किसी किसी प्लांट्स के ख़राब हो रहे हैं, तो उसकी वजह मैं बता दूँ तो गाइस अभी बारिश हो रहा था कुछ दिनों से, मतलब पूरा का पूरा धूप नहीं मिल रहा था, डेट्स वाई ये प्रॉब्लम हो गया है क्रिएट। तो वो बड़ी बात नहीं है, वो सॉल्व कर लेंगे कुछ दिनों के बाद, ये नर्सरी वालों को आइडिया है उसकी। मेरे साथ कोई नहीं है नर्सरी वाला, नहीं तो मैं उसके आपको साथ बता देता, पर वो बोलते हैं कि हम कल है उसको स्प्रे करते रहते हैं वो अक्सर। कॉन्फिडोर आप यूज़ कर सकते हो। ये कलर कितना शानदार लग रहा है, एकदम वाइट, ये ग्राफ्ट किया हुआ है, माइक्रो ग्राफ्टिंग किया रहता है। और ये अपना वाइट पिंक है, ये उतना भी देखने में अच्छा नहीं लगता है, अपना अपना सबका पसंद है। फिर अगर हम इधर देखते हैं तो इधर आपको छोटे छोटे जो गुलाब होते हैं वो है। बाद में मैं आपको थोड़ा और ज़्यादा डेप्थ में हम चलेंगे, मतलब थोड़ा और दूर चलेंगे, उस वाले एरिया में जाएंगे तो उसमें हम देखेंगे छोटे वाले रोज़ जिसमें स्मेल आता है। ये सब जो है हाइब्रिड है, डच रोज़ है, इसमें स्मेल नहीं रहेगा, नॉर्मल रोज़ रहेगा, लेकिन फ्लावर के साइज़ बड़े होंगे। और जिसमें स्मेल रहता है उसको मैं दिखाऊंगा तो उसके फ्लावर का साइज़ छोटा रहेगा, बट बड़ा ही खूबसूरत सा स्मेल आता है, आप नज़दीक जाओगे तभी आते हैं। वैसे हाँ, इसी में बता दूँ, अगर पीला वाला है तो उसमें स्मेल आता है बड़ा ही खूबसूरत सा, तो आपको अगर स्मेल वाला पसंद है तो वो सब डिपेंड करता है, लेकिन रोज़ का मतलब क्या है, अगर स्मेल है तभी मज़ा आता है, तो आप वैसे लगा सकते हो, आपकी मर्ज़ी है, ज़्यादा फ्लावर चाहिए तो। कुछ गुलाब का कलर ही अलग होता है, जैसे इस गुलाब को आप देखो, इसका कलर ही पूरा डिफरेंट है, जैसा मतलब वाइट है, रेड है, और आप जानते हो वाइट और रेड एक दूसरे का कंट्रास्ट होता है तो अलग ही कलर बन जाता है, बड़ा ही खूबसूरत सा। और प्लांट्स की ग्रोथ तो आप देख ही पा रहे होंगे, ग्रोथ में कोई कमी नहीं है, दो दो तीन तीन कलियां हैं। कुछ पत्ते देखो ख़राब हो रहे हैं ना, तो उसको अभी इनको स्प्रे करना है, कुछ फंगस वगैरह अटैक कर रहे हैं कुछ कुछ रोज़ में, ऐसा सब में नहीं, किसी किसी में लगा है। जो रेड है रोज़ उसमें ज़्यादा खास कर लगा है, तो उसको ध्यान देंगे। और, और लगा है केवल डच रोज़ को, जो डच है जो बड़े फूल वाले उसी को लगा, बाकी किसी भी गुलाब को कोई भी फंगस कोई भी पत्ते की प्रॉब्लम नहीं क्रिएट हुआ है। आपको मैं सब कुछ दिखा ही रहा हूँ लाइव में, क्योंकि किसी में कोई भी एडिटिंग नहीं है, सारा कुछ मैंने शूट किया, आपको एज it is बता रहा हूँ।
मैंने कुछ अपने लिए भी प्लांट्स निकाल रहा हूँ, तो वीडियो को थोड़ा लंबा हो जाता है लेकिन मज़ा आएगा आपको। आगे और भी कुछ है, जैसे छोटे माइक्रो ग्राफ्टिंग में हम थोड़ा डेप्थ में उसको देखेंगे और छोटे वाले रोज़ भी हम देखेंगे। तो इधर हमारा जितना प्लांट्स देखने को था दिखा, अभी हम दूसरे एरिया में चलेंगे। पर इसमें कुछ मैं प्लांट्स और ले लूँ, मुझे नज़र आ रहा है एक दो प्लांट तो इधर भी है, पर देखोगे ना प्लांट्स है ना अभी उठा हुआ है, मतलब निकला हुआ है, तो आपको जैसे 200-300 गुलाब तो आराम से मिल जाएगा, आप निकाल सकते हो 200-300 आराम से। चलो दूसरे एरिया में चलते हैं, यानी कि हम आ गए इस एरिया में, और इस एरिया में हमको दिखेगा जो छोटे रोज़ होते हैं, जो छोटे स्मेल वाले होते हैं, वो कश्मीरी मिलेगा हमको। कश्मीरी गाइस बहुत ही फेमस है कश्मीरी रोज़, क्योंकि फ्लावर ज़्यादा आते हैं। ये देखो पूरा कलरफुल, कितना ही शानदार सा लग रहा है कलरफुल वाले रोज़ सब। ये है वाइट हमारा कश्मीरी, इसको ज़्यादा फूल आते हैं। ये है हमारा पिंक, इसको भी ज़्यादा फूल आते हैं। पीला वाला में स्मेल होता है इसलिए फेमस है। और ये तो अपना पिंक है ही, पीला वाला तो काफ़ी अच्छा होता है क्योंकि स्मेल अगर चाहिए तो यही फूल होता है। और ये सब है जो गुलाब, ये अभी रेडी नहीं हुआ है, अभी थोड़ा सा लगाया हुआ है, अभी अबाउट टू रेडी है। कुछ दिनों बाद आपको ये भी अवेलेबल हो जाएगा, कुछ दिनों बाद मिलने लगेगा ये गुलाब, क्योंकि ये भी ऑलमोस्ट रेडी है पर पूरा का पूरा रेडी नहीं है। किसी किसी में फूल तो लगे हैं, लेकिन हमको ज़्यादा फूल चाहिए, ज़्यादा वर्ड चाहिए, नर्सरी वाले की भी यही डिमांड होती है। एक ये रोज़ का देखो कलर कितना शानदार सा है, मतलब ब्लैक रोज़ बोल सकते हो, ब्लैक से भी कहीं अच्छा है, पर इसमें कलियां नहीं थी, that's why I didn't get, क्योंकि ज़्यादा कली नहीं था ना, कुछ भी कली नहीं था, लेकिन ब्रांच है, हेल्दी था प्लांट, कलर बड़ा शानदार था। चलो थोड़ा माइक्रो ग्राफ्टिंग वाला देख लेते हैं, जो छोटे हैं प्लांट अभी बैग में है। अब इसको क्या करेंगे, नर्सरी वाला बड़े बैग लगाएंगे, उसके बाद फ्लावर का उम्मीद रखेंगे। हाँ वैसे फ्लावर वैसे भी आ जाता है, किसी किसी में आप देखोगे तो फूल लग भी गया है, एक दो में तो फूल खिला हुआ था ऑटोमेटिक, जैसे ब्रांच है और उसमें फूल लग गया। देखो किसी किसी में कली लगा है, ये पीला फूल खिला, वाइट फूल खिला है। और इसमें क्या होता है गाइस, इसमें ट्वेंटी परसेंट प्लांट जो है ख़राब हो जाते हैं, अगर वो ठीक से ग्राफ्टिंग नहीं हुआ, कुछ का फंगस लग गया तो ख़राब हो जाते हैं। पर इनको यही एक टैलेंट है जो वो करते हैं। पर मैं बता दूं कि गुलाब बनाने में जैसे माइक्रो ग्राफ्टिंग अगर आपने कभी किया होगा तो पर्टिकुलर प्लांट पे काम करना पड़ता है। गुलाब की यही एक मेहनत सबसे ज़्यादा है, क्योंकि माइक्रो ग्राफ्टिंग किया रहता है यानी कि बर्ड ग्राफ्टिंग, तो हर प्लांट को लगाया जाता है, ऐसे नहीं काट के लगा देते हैं, काटने के बाद भी एक ग्राफ्ट किया जाता है, तो इसलिए मेहनत ज़्यादा पड़ता है गुलाब को वैसे भी हमेशा से। ये देखो इसमें तो कली भी बन गए हैं, किसी किसी में कली ऑटोमेटिक बन जाता है, थोड़ा सा ब्रांच आए कली बन जाता है। लोग फूल के लिए ऐसे तरसते हैं तो फूल आ जाते हैं गुलाब में। ओके, तो आज के इस वीडियो में इतना ही रहेगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करोगे। तो चलो हमारा शॉपिंग हो चुका, हमने प्लांट्स ले लिया, अब हम आउट होते हैं। और ये सारा एरिया आप देख रहे हो, ये यहाँ पर लोग बैठ के माइक्रो ग्राफ्टिंग करते हैं। हो सकता है कुछ दिन बाद मैं आपको लाइव शेयर करूँगा आपके साथ। ये सारे गुलाब ख़राब होके बैग पड़े हैं, तो इतना नुकसान भी होता है।
कुछ दिनों बाद जैसे 50 के कंप्लीट होने के बाद डेफिनेटली मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा ये सब चीज़ें विद प्रूफ। हम देखें किस तरीके से पुणे वाले nursery जो है वो nursery वाले उसको किस तरीके से ग्राफ्ट करते हैं, हम उनसे बात करके ये सब कर सकते हैं, बट अभी नहीं कर सकता हूँ मैं, सॉरी उसके लिए। ओके, तो तब तक के लिए बाय, टेक केयर।